तो आप भी testosterone की कमी से जूझ रहे हो और आप ढूंढ रहे हो सोल्यूशन की बिना इंजेक्शन, बिना बाहरी testosterone लिए हमारी बॉडी testosterone बनाना शुरू कर दे, या आपने जिम में ले ली एनाबॉलिक स्टेरॉइड्स अपने जिम कोच के कहने पे और अब आपका testosterone हो गया डिप और आप उसका रिवर्सल चाहते हो, या आपने फिनिस्टाइड ले लिया बालों के लिए पर अब बाल तो आए नहीं आए वो अलग बात है, पर आपको पोस्ट फिनिस्ट्राइड सिंड्रोम हो गया है, आपका सीमन और लिबिडो और testosterone दोनों डाउन हो गए हैं और आप चाह रहे हो उसका सोल्यूशन। Testosterone injections लेना हर किसी के लिए सेफ नहीं है और वहीं पे आज हम बात करेंगे एक स्मार्ट, Natural और Science-Back सोल्यूशन, जो एक दवाई है जिसको बोलते हैं Clomiphene. ये एक ऐसी दवाई है जो आपके टेस्टिकल्स, आपके टोटो को Naturally एक्टिवेट करेगी, बिना इंजेक्शन लगाए आपकी बॉडी, बिना आपके स्पर्म खराब किए आपकी बॉडी अपना खुद का testosterone बनाएगी। तो आज के वीडियो में मैं Dr Vijayant Govinda Gupta आपको क्लियर रिसर्च बेस्ड इन्फो दूंगा एक दवाई के बारे में। हाँ, ये कोई सप्लीमेंट नहीं है, ये एक दवाई है जिसको बोलते हैं Clomiphene. Clomiphene एक testosterone इंक्रीजिंग थेरेपी है। अगर आपको T I T testosterone increasing, T S T testosterone supplementation और T R T testosterone replacement के बारे में जानकारी लेनी है तो ये वीडियो का क्यू आर कोड है, वीडियो लिंक में है, इसको देख लेना, देख के आओ फिर वीडियो को स्टार्ट करना। पर आज के वीडियो में हम बात करेंगे Clomiphene क्या है, कैसे काम करती है, ये कौन मर्द ले सकते हैं, इसकी रिसर्च क्या है, स्टडीज क्या है, इसका आपके स्पर्म क्वालिटी, आपके लिबिडो, आपके testosterone पे क्या इंपैक्ट होगा, कैसे लेनी है, कब तक लेनी है, इसका बेनिफिट क्या है, साइड इफेक्ट क्या है और इसका जो रिजल्ट है वो परमानेंट होगा या टेम्पररी। और हमारे जिम वालों के लिए इसमें एक बोनस सेक्शन है, वीडियो को पूरा देखोगे। मैंने इसमें बताया कि जो हमारे जिम के लड़के हैं जिनको बॉडी बनानी है पर इंजेक्शन नहीं लगाना है, वो इसको कैसे यूज कर सकते हैं। तो वीडियो देखना पड़ेगा, मैं बताऊंगा नहीं कौन से सेक्शन में है, आप जाइए पूरा वीडियो देखिए। बीच में मैंने आपको बताऊंगा कि इसको आप जिम के लिए कैसे इस्तेमाल कर सकते हो। तो let's start. तो what is Clomiphene? तो Clomiphene, Clomiphene सिट्रेट एक सेलेक्टिव ईस्ट्रोजन रिसेप्टर मॉड्यूलेटर है, सर्म, बहुत भारी भरकम नाम है, पर मोटा मोटा तुम्हारी बॉडी ने क्या किया हुआ है कि जो testosterone के लेवल्स है उसको रेगुलेट ईस्ट्रोजन करती है। जैसे आपकी चाबी आपकी वाइफ के हाथ में है, वैसे testosterone की चाबी फीमेल एस्ट्रोजन के हाथ में है और ईस्ट्रोजन हमारे ब्रेन को सिग्नल देती है कि कितना testosterone बनाना है। तो अगर ब्रेन को लगता है कि ईस्ट्रोजन कम हो रहा है तो वो बोलती है पिट्यूटरी को, जा भाई फटाफट testosterone बढ़ा, एल एच एफ एस एच बढ़ा। तो जो ये Clomiphene है ये ब्रेन को सिग्नल देती है कि शरीर में testosterone कम बन रहा है, ईस्ट्रोजन लेवल कम हो गया है और इस कारण से एल एच एफ एस एच बढ़ता है। और एल एच जब बढ़ता है तो testosterone बढ़ता है और जब F S H body body बनाती है तो स्पर्म प्रोडक्शन, मतलब आपके सीमन में जो स्पर्म है उसकी वैल्यू बढ़ती है। तो Clomiphene बेसिकली एक Natural स्विच बटन है जो जाके आपकी बॉडी में testosterone प्रोडक्शन बढ़ाती है इंटरनली, आपकी बॉडी ही testosterone और बनाएगी। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि testosterone injections जो आपके टट्टो, आपके टोटो के अंदर के testosterone को सप्रेस कर देते हैं, Clomiphene आपके टोटो के अंदर का testosterone, आपकी बॉडी का Natural testosterone, आपका Natural स्पर्म प्रोडक्शन को बढ़ाती है। तो ये उन लड़कों के लिए, उन मर्दों के लिए परफेक्ट है जिन्हें testosterone चाहिए पर जिनको अपना बॉडी का Natural चाहिए, जो बाहर से इंजेक्शन लेना नहीं चाहते और अपने स्पर्म काउंट या अपने टोटो को हेल्दी रखना चाहते हैं। तो Clomiphene जिम के अंदर ही फायदेमंद है क्या? जल्दी बता दिया मैंने जिम वालों को, yes indirectly. Clomiphene natural testosterone को बूस्ट करता है क्योंकि testosterone एनाबॉलिक है, जितने एनाबॉलिक है वो testosterone का ही रूप है। तो जिम गोवर्स और एथलीट्स जिनको Clomiphene ऑफ लेबल यूज करते हैं उनके अंदर लीन मसल मास बढ़ता है, Recovery बढ़ती है, मसल बढ़ेगा, बॉडी फैट मास लॉस होगा, मसल स्ट्रेंथ बढ़ेगी। तो अगर आप स्टेरॉइड साइकिल लेते हैं तो उसमें तो ये मिड साइकिल में रिवर्सल भी होता ही है, पर अगर आप जिम जा रहे हैं और आप एक सेफली यूज करना चाहते हैं तो ये Clomiphene जिम गोअर्स में बेनिफिट दिखाता है। तो एक स्टडी हुई दो हज़ार चौदह में, रामासामी बहुत बड़े एक एंड्रोलॉजिस्ट है जो भी दुबई शिफ्ट हो गए हैं, इन्होंने दिखाया था कि जो आदमी Clomiphene को यूज करते हैं जिम में उनका लीन बॉडी मास बढ़ता है, स्ट्रेंथ बढ़ती है। हाँ ऑब्वियसली जितना अगर आपको बहुत बड़ा शरीर चाहिए तो आपको इंजेक्शन लगाने पड़ेंगे, पर अगर आप सिर्फ हेल्थ फिटनेस के लिए इंटरेस्टेड हो तो ये आपके लिए एक बहुत अच्छा Testosterone बूस्टर सर्व हो सकता है। पर Clomiphene रिप्लेसमेंट नहीं है, Clomiphene एनाबॉलिक स्टेरॉइड नहीं है। Clomiphene को यूज करने से पहले प्लीज अपने डॉक्टर से जरूर पूछ लेना, मैंने बता दिया आपको, पर ये मेडिकल एडवाइस नहीं है, ये नहीं कि मैंने बोल दिया आपने लेना शुरू कर दिया। It can improve gym performance, it can improve your muscle mass, but under supervision of a qualified doctor. ये मेरे लिए भी Safe है, दिल्ली मेडिकल काउंसिल वालों के लिए भी Safe है, कोर्ट के लिए भी Safe है और आपके लिए भी Safe है कि डॉक्टर से पूछ के यूज करें। अब ये Clomiphene हम किन लोगों में यूज कर सकते हैं? तो ये उन लड़कों के लिए है जो अपना testosterone बढ़ाना चाहते हैं पर इंजेक्शन लेना नहीं चाहते, तो बार बोल ही रहा हूं मैं। तो वो लड़के जिनका लो टी के सिम्टम्स है, मतलब ऐसे लड़के जिनको लो testosterone के सारे सिम्टम्स आ गए पर वो समझ नहीं पा रहे कि हम उसको कैसे बढ़ाए। Natural देसी इलाज, देसी इलाज मतलब कि डाइट, एक्सरसाइज, स्लीप कर चुके हैं पर testosterone नहीं बढ़ रहा है, उनके अंदर बेनिफिट है। वो लड़के जिन्होंने अपना testosterone खराब किया है, चाहे फिनेस्ट्राइड लेके, चाहे दवाइयां लेके, चाहे प्रोटीन खा के, चाहे स्टेरॉइड लेके, उनके अंदर ये बेनिफिट करेगा। इडियोपैथिक लो टी, ये एक मेडिकल टर्म है कि ऐसे मरीज जिनमें सब कुछ ढूंढ लिया, ना वेरिकोसील है, ना चोट है, टेस्टिस हेल्दी है पर testosterone बढ़ नहीं रहा है, तो इन लोगों में हेल्पफुल है। वो मर्द जिनका सिर्फ स्पर्म काउंट लो हो गया है और बाकी फैक्टर्स पैरामीटर्स नॉर्मल है, उनके अंदर ये as a part of fertility treatment use करते ही है fertility के लिए। और जिम गोवर्स, वही मैंने बताया, जिम के लौंडे जो बॉडी बनाना चाहते हैं पर बाहर से कुछ लेना नहीं चाहते। तो क्या Clomiphene के यूज का कोई साइंटिफिक एविडेंस है? हाँ, मैं हमेशा अपने वीडियोस में आपको साइंस बताता हूँ। मेरे वीडियोस में आप देखेंगे हम हमेशा रिसर्च की बात करते हैं, क्योंकि मैं एक मेडिकल डॉक्टर हूँ, मैं एक MBBS, MS, MCH doctor हूँ, मैं दिल्ली मेडिकल काउंसिल रजिस्टर्ड हूँ। मैं आप देखेंगे मेरे वीडियोस में लिखा आता है हेल्थ सोर्स। तो कोशिश करते हैं कि आपको हर वीडियो में हर टॉपिक पे मैं साइंस दूँ ताकि आप अपनी छानबीन खुद कर सके और आपको एक ट्रस्ट हो कि आपको हम कुछ मतलब बंकम या फेक नॉलेज नहीं दे रहे। तो पहली स्टडी जिसको हमने बात करेंगे वो मिस्टर टेलर एट ऑल की है, 2010 की स्टडी है, जो कहती है कि Clomiphene का इस्तेमाल हाइपोगोनाडल मैन, मतलब ऐसे मर्द जिनमें testosterone लो है, उनमें तीन महीने के अंदर testosterone लेवल डबल हो गया। मतलब कि तीन महीने यूज में जिनका testosterone लेवल 300 था वो 600 चले गया। अब testosterone का लेवल कितना होना चाहिए वो भी आप जानना चाहेंगे तो मेरी वीडियो है इस पे, जो मेरी प्लेलिस्ट में है, जिसको आप देखो, क्यूआर कोड दिया है। और पेशेंट लिखते हैं कमेंट में, सर बताओ बताओ बताओ। बत्तीस मिनट की वीडियो बनाऊंगा, लोग देखेंगे दो मिनट की वीडियो, तो मैं क्यों बनाऊं बत्तीस मिनट की वीडियो? मैं टॉपिक को डिवाइड करता हूँ। अगर आपको जेन्युइन इंटरेस्ट है तो सब्सक्राइब करो, प्लेलिस्ट में जाओ। मैंने testosterone रिप्लेसमेंट पे, testosterone पे कम से कम पच्चीस वीडियो बनाई है।
देखिए, आपको बेस्ट नॉलेज मिलेगी। सब्सक्राइब टुडे। तो स्टडी नंबर टू है टेनोवर एट ऑल 2013 यूरोपियन यूरोलॉजी, 60% ऑफ मर्द, मतलब जिनमें हमने Clomiphene दिया, उनके स्पर्म पैरामीटर नॉर्मल हो गए दो महीने के यूज में। और उनमें से 82% मतलब 100 लोगों को दिया, 60 लोगों के स्पर्म काउंट ठीक हो गए, पर जिनके नहीं भी ठीक हुए उनके अंदर भी लिबिडो Energy, मतलब ताकत, इच्छा, सेक्स ड्राइव बेटर हो गई। फिर एक स्टडी जो मैंने पहले बताई थी, फिर से बता रहा हूँ कि जो ये Clomiphene यूज़ करते हैं टाइम पे, लोगों ने तीन महीने के लिए दी जिम वालों को, जिम में वो ऑब्वियसली बॉडी बेटर बनी। और अभी रिसेंटली एक मेटा एनालिसिस आया है जो कहता है कि Clomiphene showed similar T boosting results to TRT, मतलब इंजेक्शन लगाने जितना Testosterone बढ़ा दिया Clomiphene ने और साथ में स्पर्म भी बेटर किया। तो अगर आपको Testosterone किसी ने बोला है तो इंजेक्शन में मत जाओ, ये दवाई आपके लिए बेनिफिशियल हो सकती है। तो अगर आप Clomiphene यूज करते हैं तो आपको क्या फ़ायदा मिल सकता है? आपका Testosterone बढ़ेगा, दो गुना तीन गुना हो सकता है, चार गुना तक बढ़ जाए। आपके टोटो के अंदर का Testosterone बढ़ेगा, आपका स्पर्म काउंट बढ़ेगा, आपकी fertility बढ़ेगी, आपके एल एच एफ एस एच जो है हार्मोन्स उसमें सर्ज होगा, उससे आपकी Energy लिबिडो बढ़ेगा, आपका लिबिडो Energy फोकस मूड बढ़ेगा, आपको मॉर्निंग इरेक्शन अच्छे आएँगे, स्टैमिना स्ट्रेंथ बढ़ेगा। पर कई पेशेंट पूछते हैं कि सर रिजल्ट टेम्पररी है या परमानेंट? तो मेरा उनको जवाब ये है कि टेम्पररी हो या परमानेंट, आपको ठीक तो होना ही है। अगर टेम्पररी है तो इलाज नहीं कराओगे, कराओगे तो लीजिए, Safe है। पर Clomiphene के रिजल्ट्स 50% लोगों में लॉन्ग टर्म होता है। आप दवाई जब खत्म होगी तो आपका रिजल्ट सस्टेन रहेगा। हो सकता है कि आप 400 पे शुरू हो रहे हो, 800 जाओ, दवाई बंद करके आप 600 पे आओ, पर 400 से बेटर रहेगा, तो साइकिल लगानी पड़ सकती है। और 50% लोगों में जिनके अंदर Testosterone की कमी है तो नहीं बना पा रहे, उनको ये दवाई लॉन्ग टर्म यूज़ करनी पड़ सकती है। पर क्योंकि दवाई के साइड इफेक्ट प्रोफाइल अच्छा है, दवाई इंजेक्टेबल फॉर्म में नहीं है, दवाई Safe है और Naturally काम कर रही है, तो इसको आप लॉन्ग टर्म भी ले सकते हैं। पर 50% केसेस में लेवल लो हो जाते हैं, इसलिए तो मेंटेनेंस डोज कई बार लेनी पड़ सकती है। हाँ, पर इसका बेनिफिट और मिलेगा अगर आप इसके साथ में लाइफस्टाइल एक्सरसाइजेज ऐड करोगे। तो ये भी एक स्टडी बता देता हूँ आपको, जिसमें बताया गया था कि अगर Clomiphene को यूज़ किया जाता है तीन महीने से ऊपर तो 55%, मतलब दो में से एक आदमी में Testosterone लेवल अच्छे मेंटेन रहते हैं छः महीने बाद भी। तो हो सकता है कि Clomiphene के तीन महीने के कोर्स से आपको सस्टेन्ड रिजल्ट मिले, पर चांसेस है आपको प्रॉपर मॉनिटरिंग डॉक्टर की केयर में ही करना है। डोजेज, वैसे देखो डोजेज तो आपको नेट पे मिल जाएगी, तो बता ही दूँ कि 25 से 50 एम जी होती है, डेली होती है, कई बार ऑल्टरनेट डे डोजिंग भी होती है। लो स्टार्ट करते हैं फिर बढ़ाते हैं, रिजल्ट को मॉनिटरिंग करनी पड़ती है हमें हमेशा साथ में Testosterone, L H, F S H, आपके स्पर्म पैरामीटर्स, आपकी बीपी पैरामीटर्स सब देखने पड़ते हैं। तो नॉर्मली ये डॉक्टर की, डॉक्टर के सुपरविजन में होना चाहिए। पर बहुत सारे लोगों को मुझे पता है वीडियो देखोगे और वेबसाइट पे जाओगे और ऑर्डर करके यूज़ करना शुरू कर दोगे। प्लीज़ मैं आपको सजेस्ट कर रहा हूँ कि स्टार्ट करने से पहले आप डॉक्टर से मिलिए, एंड्रोलॉजिस्ट से मिलिए, चेक करेंगे क्यों कम है, हो सकता है कि इसके बिना भी ठीक हो सकते हो। तो अगर आपको Testosterone लो है तो डायरेक्टली दवाई मत स्टार्ट कीजिए।
Clomiphene injection से बेटर है, डेफिनेटली बेटर है, क्योंकि Natural Testosterone बन रहा है आपका, आपका Natural Testosterone बनना बंद नहीं होगा, आपके स्पर्म अच्छे रहेंगे, टेस्टिस साइज बढ़ेगा, आपको गोली खानी है, इंजेक्शन नहीं है, आपको बेनिफिट मिलेगा। तो अगर आप इसको यूज़ करना चाहो तो अच्छी दवाई है, पर अगेन बार बार बोल रहा हूँ मैं, बोल्ड में बोल रहा हूँ, अंडर डॉक्टर सुपरविजन। अच्छा, साइड इफेक्ट्स, हाँ तो साइड इफेक्ट हो सकता है, Testosterone बढ़ेगा और साइड इफेक्ट हो सकते हैं, जैसे मूड स्विंग्स, गुस्सा आना, थोड़ा सर में दर्द, थोड़ा सर में दर्द हो सकता है, थोड़ा सा आंखों में जलन हो सकती है इनिशियल फेज में, पिंपल आ सकते हैं, थोड़े बाल भी गिर सकते हैं। तो बाल बचे हैं या बाल बच्चे हैं, अब इसमें आपको डिसाइड करना है कि आपको बाल बचाने हैं या बाल बच्चे करने हैं, वो आपका एक पर्सनल चॉइस है। ड्यूरिंग यूज़ हम एल एफ टी कराते हैं, Testosterone लेवल चेक कराते हैं, आपके हार्मोन चेक करते हैं, और कोई और साइड इफेक्ट तो नहीं हो रहा जैसे प्रोस्टेट कैंसर या पी एस ए, वो भी चेक करते हैं। अच्छा, अब हम एक टॉपिक कवर कर रहे हैं जो एक्सेसरी है, जो हम यूज़ करते हैं अपने पेशेंट्स में, क्योंकि हमारे पास बहुत सारे पेशेंट्स जो है वो ED के आते हैं, जिनको इरेक्टाइल डिसफंक्शन है, यंग पेशेंट्स, और पाते हैं कि उनका Testosterone लो है और वो ED हो रहा है, तो हाँ, तो Clomiphene को हम कई बार पेनाइल Rehab प्रोग्राम्स में हमारे पेशेंट्स जो आते हैं ED सर्जरी के लिए या पेनाइल इम्प्लांट के लिए या पी शॉट के लिए या शॉक वेव के लिए, जिनको हम मेडिसिन के साथ, एलाजिनिन के साथ, एक्सरसाइज के साथ, शॉक वेव के साथ इसको ऐड करते हैं। तो ये इसका मैंने मैंने पाया है और स्टडीज़ में पाया है कि Clomiphene को ऐड करने से पी शॉट का रिजल्ट बेटर होता है, शॉक वेव का बेनिफिट बेटर होता है, कीगल एक्सरसाइजेस से इंप्रूवमेंट ज़्यादा होता है, एल आर्जिनिन एक Testosterone सपोर्ट है along with ashwagandha shilajit with Clomiphene result better मिलता है। तो ये मल्टी मॉडल अप्रोच है, अगेन ये एडवांस्ड अप्रोचेज है, बेटर है कि अच्छे सेंटर्स में आप इनको यूज़ करें। तो अब इस वीडियो को ख़त्म करेंगे क्योंकि वीडियो बोरिंग हो गया है। Clomiphene अच्छा ऑप्शन है, आपको मैंने पूरा बता दिया है। वीडियो को एंड कर देते हैं। एंडिंग करने से पहले मैं फाइनल वर्ड्स है कि ये एक Safe, Science-Back, इफेक्टिव और मोस्ट इंपॉर्टेंटली एक अच्छा सोल्यूशन है आपके खुद के Testosterone बनाने के लिए। तो लास्ट में मैं हूँ डॉक्टर गुप्ता। अगर आप लो Testosterone, फटीग या लिबिडो इश्यूज फेस कर रहे हैं तो आपको लगता है Clomiphene एक अच्छा ऑप्शन है तो आप कंसल्ट करिए। मैं दिल्ली में अवेलेबल हूँ, मेरे दिल्ली में क्लिनिक्स है जहाँ पर आप मेरे से मिल सकते हैं, मुझसे ही मिल सकते हैं। मेरा वो कॉन्सेप्ट नहीं है कि मेरे साथ जूनियर है, आप मिलेंगे तो मुझसे मिलेंगे, इसलिए भीड़ रहती है, इसलिए कई बार वेटिंग होती है। तो प्लीज़ थोड़ा सा ओके, अगर आपको डॉक्टर से ही मिलना है थोड़ा टाइम, टाइम लगता है, लड़िए मत। अगर हम, अगर आप ज़्यादा लड़ेंगे पेशेंट्स तो फिर हम जूनियर बैठा देंगे, जूनियर्स में क्या आप मुझसे नहीं मिल पाएंगे। अगर वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। ये टॉपिक समझ में आया हो तो उसको प्लीज़ अपने दोस्तों से शेयर कीजिए। डाउट्स कमेंट में लिखिए। अगर अच्छे डाउट्स लिखोगे, अच्छे कमेंट लिखोगे तो मैं अच्छे जवाब दूंगा। अगर ऐसे ट्रोलिंग करोगे तो मैं जवाब नहीं दूंगा। Happy health, happy hormones, love you all.